Subscribe करें विज्ञान टीवी इंडिया को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें विज्ञान से संबंधित वीडियो सबसे पहले। जब हम इस ब्रह्मांड को समझने की कोशिश करते हैं तो हमारे मन में जो पहला सवाल उठता है वो यह है कि इस ब्रह्मांड का बिल्डिंग ब्लॉक क्या है, यानी कि ये ब्रह्मांड किस चीज़ से बना है। अगर आप स्कूल में हैं तो आप कहेंगे कि इस ब्रह्मांड में एटम सबसे छोटी चीज़ होती है जिसके सेंटर में एक न्यूक्लियस होता है। इस न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। इसके अलावा एक एटम में इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं जो न्यूक्लियस का चक्कर लगाते हैं। और अगर आप यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हैं तो इसी को थोड़ा और आगे बढ़ाते हुए कहेंगे कि न्यूक्लियस के अंदर मौजूद न्यूट्रॉन और प्रोटॉन भी Elementary Particles नहीं होते, क्योंकि वो खुद क्वार्क से बने होते हैं। यानी कि ये ब्रह्मांड इलेक्ट्रॉन्स और क्वार्क्स के कॉम्बिनेशन से बना है। पर क्या ये पूरी तरह से सही है? जी नहीं, ब्रह्मांड केवल इन चीज़ों से मिलकर नहीं बना, क्योंकि इस मॉडल में हमें ये पता नहीं चलता कि अलग अलग फोर्सेस कैसे काम करते हैं और ये क्वार्क्स, इलेक्ट्रॉन्स, फोटॉन्स इत्यादि किस चीज़ से बनते हैं। हम अक्सर बात करना पसंद करते हैं स्ट्रिंग थ्योरी, Quantum Mechanics और मल्टीवर्स जैसे टॉपिक्स के बारे में, क्योंकि इनके बारे में हमने कहीं ना कहीं सुना है और हमें ये इंटरेस्टिंग भी लगते हैं। पर एक थ्योरी ऐसी भी है जिसके बारे में हम में से ज़्यादातर लोग नहीं जानते। इस थ्योरी का नाम है Quantum Field Theory. इस ब्रह्मांड को समझने के लिए मानवों द्वारा बनाई गई ये अब तक की सबसे बेस्ट थ्योरी मानी जाती है, क्योंकि इसके ज़्यादातर प्रेडिक्शंस बिल्कुल सही साबित हुए हैं और इसके ज़रिए ही हम इस ब्रह्मांड के व्यवहार को काफ़ी हद तक समझ पाए हैं। यूं तो इसे एक कॉम्प्लेक्स टॉपिक मानकर इसे केवल एडवांस लेवल पर ही पढ़ाया जाता है, पर इस एपिसोड में हम आपको आसान भाषा में इसे समझाने की कोशिश करेंगे। आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे Quantum Field Theory और standard model of particle physics के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। इससे पहले कि हम Quantum Field Theory को समझना शुरू करें, आइए समझ लेते हैं standard model of particle physics को।
एक ज़माना था जब हमें लगता था कि एटम ही मैटर का सबसे छोटा रूप होता है, इसलिए इसे और डिवाइड नहीं किया जा सकता। फिर हमने जाना कि एटम भी सबसे छोटा नहीं होता, बल्कि ये भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बना होता है। इसके बाद जब क्वांटम थ्योरी आया तो इसने कुछ नए पार्टिकल्स ढूंढ निकाले जिनसे अब तक हम अनजान थे। इन पार्टिकल्स को समझने के लिए नए थ्योरीज की ज़रूरत थी और जब ये थ्योरीज आए तो इन्होंने कई और नए पार्टिकल्स के मौजूद होने का प्रेडिक्शन किया। बाद में जब पार्टिकल एक्सेलरेटर में हमने इन छोटे पार्टिकल्स को हाई एनर्जी के साथ आपस में टकराया तो हमें कई नए और पार्टिकल्स मिले। देखते ही देखते इन पार्टिकल्स की संख्या इतनी ज़्यादा हो गई कि हमें इनके प्रॉपर्टीज़ के आधार पर इन्हें अलग अलग कैटेगरीज में बांटना पड़ा। ये प्रॉपर्टीज़ थे स्पिन, इलेक्ट्रिकल चार्ज, मास और उनका लाइफ टाइम, यानी कि वो समय जब तक वो डीके होकर लाइटर पार्टिकल्स में बदल नहीं जाते। हमने एक ऐसा मॉडल बनाया जिसमें हम इन सभी फंडामेंटल पार्टिकल्स को उनके प्रॉपर्टीज़ के आधार पर एक साथ रख सकें और साथ ही साथ हम ये भी समझा सकें कि अलग अलग फोर्सेस किस वजह से काम करते हैं। इस मॉडल को हम standard model of particle physics के नाम से जानते हैं। चलिए जानते हैं इसमें मौजूद अलग अलग तरह के पार्टिकल्स क्या हैं और ये क्या रोल अदा करते हैं। जितने तरह के भी पार्टिकल्स इस ब्रह्मांड में मौजूद हैं उन्हें दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, फर्मियॉन्स और बोसॉन्स। फर्मियॉन्स मैटर के हर रूप का निर्माण करते हैं, चाहे वो एक पेड़ हो, पहाड़ हो, ग्रह हो या कुछ और, जबकि इस ब्रह्मांड में मौजूद चारों फंडामेंटल फोर्सेस बोसॉन्स की वजह से काम करते हैं। फर्मियॉन्स की फैमिली में भी दो तरह के पार्टिकल्स होते हैं, Quarks और Leptons. अगर Quarks की बात करें तो ये छह तरह के होते हैं, up, down, charm, strange, top और बॉटम। ये ही हैं जो न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का निर्माण करते हैं। Quarks स्टेबल नहीं होते, इसलिए वो आपस में मिलकर नए पार्टिकल्स का निर्माण करते हैं जिन्हें हेड्रॉन्स के नाम से जाना जाता है। हेड्रॉन्स को भी दो भागों में बांटा गया है, मेसॉन्स और बैरियॉन्स। बैरियॉन्स तीन Quarks के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन भी बेरियॉन्स में आते हैं क्योंकि प्रोटॉन दो अप और एक डाउन क्वार्क से मिलकर बनते हैं, जबकि न्यूट्रॉन दो डाउन और एक अप क्वार्क से मिलकर बने होते हैं। बाकी बचे चार तरह के Quarks आपस में मिलकर अलग कॉम्बिनेशन बनाते हैं, जिसके कारण ही हमें नए नए पार्टिकल्स मिलते रहते हैं। अब अगर Leptons की बात करें तो ये वो पार्टिकल्स होते हैं जो क्वार्क से नहीं बने होते, जैसे इलेक्ट्रॉन्स, मुयोन, ताऊ और न्यूट्रिनो। ये स्टेबल होते हैं, जिनके कारण इन्हें खुद से कंबाइन होने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हाइसेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ऐसे पार्टिकल्स का प्रेडिक्शन करता है जो बिना किसी कॉज के एग्जिस्ट करते हों, क्योंकि इनके एग्जिस्ट करने की प्रोबेबिलिटी होती है। इन पार्टिकल्स को हम वर्चुअल पार्टिकल्स कहते हैं। ऐसे पार्टिकल्स देखे भी गए हैं। ये चाहे जितने भी अजीब हों, पर ये एक खास पैटर्न फॉलो करते हैं। दरअसल ये हमेशा एक पेयर यानी कि जोड़े में आते हैं, जिसमें एक रेगुलर मैटर होता है और दूसरा एंटी मैटर। इसलिए जब इलेक्ट्रॉन बनता है तो ये अपने एंटी मैटर पार्टनर के साथ ही बनता है, जिसे हम पॉजिट्रॉन के नाम से जानते हैं। इनका मास सेम होता है और चार्ज दूसरे के ऑपोजिट। चूंकि ये एनर्जी के कारण ही बनते हैं, जब ये एक दूसरे से टकराते हैं तो हमें काफ़ी मात्रा में प्योर एनर्जी मिलता है। इलेक्ट्रॉन की तरह सभी Leptons के भी एंटी पार्टिकल होते हैं। अब आप जान चुके हैं कि इस ब्रह्मांड में मौजूद हर तरह के मैटर के निर्माण में फर्मियंस का ही हाथ होता है, पर कौन सा फोर्स कैसे काम करेगा इसमें इनकी कोई भूमिका नहीं होती। ये काम होता है बोसॉन्स का। चलिए अब जानते हैं बोसॉन्स कितने प्रकार के होते हैं और कौन सा बोसॉन किस फोर्स के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। बोसॉन्स चार तरह के होते हैं: फोटॉन्स, डब्ल्यू जेड बोसॉन, ग्लूयॉन्स और ग्रेविटॉन्स। पहले हम इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्स को अलग अलग फोर्स मानते थे, पर अब हमने इन्हें एक साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के रूप में कंबाइन कर दिया है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स फोटॉन्स के कारण काम करता है, यानी कि बिना फोटॉन्स की मौजूदगी के ना तो आपका चुंबक लोहे को अपनी ओर खींच पाएगा और ना ही इलेक्ट्रिसिटी काम कर पाएगी। चूंकि आप इन सभी फोर्सेस को लगभग हर दिन एक्सपीरियंस करते हैं, मैं इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगा। चारों फंडामेंटल फोर्सेस में वीक न्यूक्लियर फोर्स दूसरा सबसे कमजोर फोर्स होता है। इसके कारण ही बेटा डीके होता है तथा एंटी न्यूट्रिनो का निर्माण होता है। इस फोर्स के लिए डब्ल्यू जेड बोसोन जिम्मेदार होते हैं। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स चारों फंडामेंटल फोर्सेस में सबसे ज्यादा ताकतवर होता है। इसके कारण ही एक न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स एक साथ रह पाते हैं। इस फोर्स के कैरियर का काम करते हैं ग्लूयॉन्स। चारों फंडामेंटल फोर्सेस में सबसे कमजोर होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। दुर्भाग्य से अभी तक क्वांटम लेवल पर हमें ऐसा कोई पार्टिकल नहीं मिला है जो ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए जिम्मेदार हो, पर यह उम्मीद की जा रही है कि ऐसे पार्टिकल का एग्जिस्टेंस जरूर होगा। फिलहाल इस हाइपोथेटिकल पार्टिकल को ग्रेविटॉन नाम दिया गया है। यह पार्टिकल कैसा होना चाहिए और इसकी प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए, ये हम क्वांटम ग्रेविटी वाले एपिसोड में आपको बताएंगे। तो इस मॉडल में हमने अब तक क्या क्या जाना? हमने देखा कि Quarks और Leptons ही वो पार्टिकल्स होते हैं जो मैटर को बनाते हैं। साथ ही साथ हमने अलग अलग बोसॉन्स के बारे में जाना जो सारे फंडामेंटल फोर्सेस के कैरियर का काम करते हैं। इस मॉडल में जिसके बारे में अभी तक मैंने आपको नहीं बताया है वो है Higgs Boson. इसके बारे में हम विस्तार से किसी अन्य एपिसोड में जानेंगे। फिलहाल आप केवल ये जानिए कि Higgs Boson पार्टिकल्स को मास प्रदान करते हैं।
अब तक आप मैटर को बनाने वाले पार्टिकल्स के बारे में भी जान चुके हैं और उन पार्टिकल्स के बारे में भी जो फोर्सेस के कैरियर का काम करते हैं। फोर्सेस के लिए जिम्मेदार बोसॉन पार्टिकल्स की खोज Quantum Field Theory के आधार पर की गई थी। जैसा कि आप इसके नाम से ही समझ सकते हैं, ये थ्योरी Quantum Mechanics और फील्ड थ्योरी का कॉम्बिनेशन है। आइए पहले बारी बारी से जान लेते हैं Quantum Mechanics और फील्ड थ्योरी के बारे में। उसके बाद जानेंगे इन दोनों थ्योरीज के कॉम्बिनेशन से हमें क्या पता चलता है। क्लासिकल फिजिक्स में ये दुनिया हमें इतनी साधारण लगती है कि हम पास्ट इवेंट्स के इंफॉर्मेशन के आधार पर फ्यूचर के इवेंट्स का तथा फ्यूचर इवेंट्स के इंफॉर्मेशन के आधार पर पास्ट इवेंट्स का काफ़ी एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्शन कर लेते हैं। जैसे अगर हमें एक ग्रह के ऑर्बिट और उसके रिवोल्यूशन पीरियड का पता चल जाए तो हम आसानी से ये बता सकते हैं कि वो ग्रह अगले साल इस समय कहाँ रहेगा या फिर बीस साल पहले वो ग्रह इस समय कहाँ रहा होगा। पर क्वांटम फिजिक्स हमें ये बताता है कि दुनिया जितनी साधारण दिखती है वो उतनी है नहीं। क्लासिकल फिजिक्स में ऑब्जेक्ट्स या तो पार्टिकल होते हैं या फिर वेव, पर क्वांटम फिजिक्स में ऑब्जेक्ट्स न तो पार्टिकल होते हैं और न ही वेव, वो पार्टिकल और वेव दोनों के कॉम्बिनेशन होते हैं। जब तक हम इन्हें ऑब्जर्व नहीं करते इनका फॉर्म अलग होता है, पर जैसे ही हम इन्हें ऑब्जर्व करते हैं ये या तो पार्टिकल में बदल जाते हैं या फिर वेव में। इसलिए क्वांटम फिजिक्स में हम पास्ट इंफॉर्मेशन के आधार पर केवल फ्यूचर इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी यानी कि संभावना के बारे में ही बता सकते हैं। हम गारंटी के साथ ये नहीं कह सकते कि हम जो सोच रहे हैं वही आउटकम आएगा। जैसे कि क्लासिकल फिजिक्स में हम ये दावे के साथ कह सकते हैं कि दो बिल्कुल समान बम को अगर फोड़ा जाए तो वो एक समय पर ही फटेंगे, पर क्वांटम फिजिक्स में हम यही दावा नहीं कर सकते। हो सकता है कि दोनों बम एक साथ ही फटे या फिर ये भी हो सकता है कि दोनों बम एक साथ न फटे। क्वांटम फिजिक्स में सभी आउटकम की पॉसिबिलिटी के कॉम्बिनेशन को वेव फंक्शन कहा जाता है और ये माना जाता है कि रियलिटी यानी वास्तविकता असल में वेव फंक्शन के रूप में ही एग्जिस्ट करती है। क्वांटम फिजिक्स चाहे जितना भी अजीब क्यों ना लगे, पर फिजिस्ट यही मानते हैं कि असली दुनिया और रियलिटी वही है जो हमें क्वांटम फिजिक्स दिखाता है। तो क्वांटम फिजिक्स से हमें ये पता चलता है कि इस दुनिया और रियलिटी का असली रूप वो नहीं जो हमें दिखाई देता है, इसका असली रूप तो वेव फंक्शन के रूप में एग्जिस्ट करता है। चलिए अब बात करते हैं फील्ड थ्योरी की। एक साधारण इंसान को यही लगता है कि इस दुनिया में केवल मैटर है, जहां मैटर नहीं है वहां कुछ भी नहीं है, यानी कि वो जगह खाली है। पर क्या ये सच है? क्या खाली जगह सचमुच में खाली होती है?
जी नहीं, दरअसल खाली जगह भी पूरी तरह से खाली नहीं होती। इसे आप एक साधारण उदाहरण से समझ सकते हैं। हम जानते हैं कि दो मैग्नेट्स यानी कि चुंबक के लाइक पोल्स एक दूसरे से दूर भागते हैं, यानी कि अगर आप दो चुंबक के साउथ पोल्स को आपस में टकराने की कोशिश करें तो आपको एक फोर्स की मौजूदगी का एहसास होगा। पर यह थोड़ा अजीब है क्योंकि दोनों मैग्नेट्स के बीच में खाली स्थान है, यानी कि वहां कुछ नहीं है। फिर ये फोर्स कैसे काम करता है? दरअसल जिसे आप खाली स्थान समझते हैं वहां मैग्नेटिक फील्ड मौजूद होता है, यानी कि इस ब्रह्मांड में कोई भी जगह पूरी तरह खाली नहीं है। जहां कुछ नहीं है वहां फील्ड्स मौजूद हैं। यही कहना है फील्ड थ्योरी का। अब Quantum Mechanics और फील्ड थ्योरी को आपस में जोड़ दें तो बनता है Quantum Field Theory. ये कहता है कि इस ब्रह्मांड में हर जगह और हर समय काल में एक ही साथ कई तरह के फील्ड्स मौजूद हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते, जैसे magnetic field, electric field, gravitational field इत्यादि। इनफैक्ट हर एलिमेंट्री पार्टिकल का अपना फील्ड मौजूद है, जैसे कि electron field, Higgs field, quark field, gluon field इत्यादि। फिजिस्ट इन फील्ड्स को नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। स्पेस में हर पॉइंट में एक या एक से ज्यादा नंबर्स होते हैं। एक फील्ड को कितने नंबर की जरूरत होती है, इसे आधार मानकर फील्ड्स को भी अलग अलग टाइप्स में बांटा गया है। जैसे हिग्स फील्ड एक स्केलर फील्ड है, क्योंकि स्पेस में हर पॉइंट में इसे डिस्क्राइब करने के लिए मात्र एक नंबर की जरूरत होती है। इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को वेक्टर फील्ड कहा जाता है, क्योंकि इन्हें स्पेस के हर पॉइंट में नंबर के साथ साथ डायरेक्शन की भी जरूरत होती है। न्यूटन के अनुसार ग्रेविटेशन फील्ड भी वेक्टर फील्ड होता है, पर आइंस्टाइन के अनुसार ये टेंसर फील्ड होता है। इन फील्ड्स को जब एनर्जी मिलती है तो वो हायर एनर्जी स्टेट में चले जाते हैं, जिस कारण पानी की तरह वहां भी रिपल्स बनने लगते हैं। इन्हीं रिपल्स को हम पार्टिकल्स कहते हैं। उदाहरण के तौर पर जब इलेक्ट्रॉन फील्ड में रिपल्स बनते हैं तो हमें इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, और जब क्वार्क फील्ड में रिपल्स बनते हैं तो हमें क्वार्क्स मिलते हैं। इन रिपल्स के शांत होते ही उनसे एसोसिएट पार्टिकल्स भी गायब हो जाते हैं, जिसे हम पार्टिकल का खत्म होना कहते हैं। इन फील्ड्स में जिस पोजीशन पर हम एनर्जी देते हैं वो हमें पार्टिकल के रूप में नजर आते हैं, और जैसे जैसे ये एनर्जी उस फील्ड में फैलती जाती है हमें लगता है कि वो पार्टिकल मूव कर रहा है। कुछ फील्ड्स में पार्टिकल्स को जनरेट करने के लिए हमें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, जबकि कुछ में कम। दरअसल किसी फील्ड में एक पार्टिकल को जनरेट करने के लिए हमें कितनी एनर्जी की ज़रूरत होगी वो इस बात पर निर्भर करता है कि उस पार्टिकल का मास कितना है। उदाहरण के तौर पर Higgs Boson इलेक्ट्रॉन से कहीं ज़्यादा हैवी होते हैं, इसलिए उन्हें जनरेट करने के लिए हमें लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर की ज़रूरत पड़ी, जिसमें हमने हिग्स फील्ड को काफ़ी ज़्यादा एनर्जी दी, जिसके बाद ही हमें Higgs Boson नजर आए।
अब तक तो आप ये जान चुके हैं कि पार्टिकल्स कैसे बनते हैं। चलिए अब बात करते हैं अलग अलग फोर्सेस कैसे काम करते हैं। दरअसल ये फील्ड्स स्पेस और टाइम में एक ही जगह एग्जिस्ट करते हैं, इसलिए कई बार इन फील्ड्स के बीच एनर्जी का आदान प्रदान भी होता रहता है, जिसके कारण फोर्सेस भी काम करते हैं और कई बार एक पार्टिकल किसी दूसरे पार्टिकल में भी बदल जाते हैं। ये हमारी अब तक की सबसे बेस्ट थ्योरी है नेचर और रियलिटी को क्वांटम लेवल पर समझने के लिए। पर अभी भी हमारे सामने डार्क मैटर और डार्क एनर्जी जैसी कई अनसुलझी पहेलियां हैं जिन्हें सुलझाने की कोशिश अभी भी जारी है। फिजिस्ट को लगता है कि डार्क एनर्जी और डार्क मैटर भी ऐसे ही किसी फील्ड में बने हैं, पर अभी तक इन फील्ड्स के बारे में हम जान नहीं पाए हैं। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने जाना कि Quantum Field Theory के अनुसार इस ब्रह्मांड के बिल्डिंग ब्लॉक्स क्वार्क्स या इलेक्ट्रॉन्स नहीं बल्कि फील्ड्स हैं, जिसमें एनर्जी देने से इन पार्टिकल्स का निर्माण होता है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। आशा करता हूं कि यह एपिसोड आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं विज्ञान के एक और दिलचस्प टॉपिक के साथ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार।